Hello students, welcome back to Hindi Mirror channel. सभी स्टूडेंट्स का हिंदी मिरर पर फिर से स्वागत है। अभी जो कंटेंट लेकर आए हैं एमए के एग्ज़ाम कल सेवनटीन में लास्ट है और सभी का एग्ज़ाम अच्छे से हो, हिंदी मिरर की तरफ से यही आपके लिए शुभकामनाएँ हैं। अब यहाँ पर जो फोर्थ पेपर लेकर आए हैं इकोनॉमिक्स का है और दो पेपर हमने कल अपलोड कर दिए थे, फोर्थ पेपर इंग्लिश का और हिस्ट्री का। चार ही पेपर हम प्रोवाइड करा पा रहे हैं और भी स्टूडेंट्स की और सब्जेक्ट की भी क्वारीज आ रही है। तो अभी हमारे यहाँ पर एमए की इतनी है और मैं आप तक जो पेपर पहुँचाती हूँ बिल्कुल ओरिजिनल वो पेपर होते हैं। अगर मैं कहीं से इधर उधर से उठा कर दे दूँ कि भाई इस हृदय सुमन के, ऐसा नहीं होता है, बिल्कुल ओरिजिनल पेपर आप तक पहुँचते हैं। तो चार सब्जेक्ट है तो चार सब्जेक्ट के ही आप तक पेपर पहुँच रहे हैं। आगे भी अगर कुछ होता है तो वो आपको प्रोवाइड कराए जाएँगे। चलिए बने रहिए हिंदी मिरर के साथ। अभी तक कनेक्ट नहीं हुए तो हो जाइए और एक सब्सक्राइब बेल आइकन हिट कर लीजिए। नेक्स्ट थर्ड सेम में जब आपकी हमारी मुलाकात हो तो आप तक प्रीवियस क्वेश्चन पेपर पहुँचे और आप अपनी तैयारी करते रहें हिंदी मिरर के साथ। लाइक करना और शेयर करना तो मत भूलिएगा, क्योंकि आपका लाइक और शेयर ही हमारे मोटिवेशन का काम करता है। पेपर का नाम सभी को पता है, INDIAN ECONOMIC POLICY, और पेपर का पैटर्न वही ढाई घंटे का और मैक्सिमम मार्क्स आपके एटी। आप कोशिश कीजिएगा कि आप सिक्सटी अबाव यहाँ पर लेकर जाएँ और जो ट्वेंटी मार्क्स के आपका वाइवा वगैरह होता है वहाँ से आप गेन कर पाएँ। तो फर्स्ट डिवीज़न अच्छे से बने, पेपर फोर्थ इकोनॉमिक्स अच्छे से देख लीजिए। बाईस तेईस का ही आपका पेपर है, SRI DEV SUMAN UTTARAKHAND UNIVERSITY का। किसी भी पेपर पे लिखा नहीं होता है किसी यूनिवर्सिटी का है, किस यूनिवर्सिटी का है। तो कई बार ऐसा होता है कि और किसी यूनिवर्सिटी के पेपर कहकर किसी और यूनिवर्सिटी पर जो है डाल दिए जाते हैं, लेकिन यहाँ पर आपको बिल्कुल ऑथेंटिक कंटेंट मिलेगा। चलिए देख लेते हैं। This questions paper consists of two sections, section A and B. Attempt any four questions each from section A and B. Limit your answer within the given answer book. B answer book will not be provided or used. सभी को मालूम है कि बी शीट नहीं मिलती है, तो कोशिश कीजिएगा कि पेपर भी आप मैनेज करके चलें, यानी कि पेज भी मैनेज करके चलें और टाइमिंग भी मैनेज करके चलें, क्योंकि लॉन्ग क्वेश्चंस जो आते हैं वो फिफ्टीन नंबर का आता है, उसको आप ज़्यादा से ज़्यादा लिखेंगे तो तभी आप फिफ्टीन में से ट्वेल्व तक नंबर ले पाएँगे, है ना। नहीं तो दस नंबर तक ही सिमट जाते हैं नंबर। चलिए यहाँ पर देख लेते हैं, इस प्रश्न पत्र में दो खंड हैं, खंड अ ब, खंड प्रत्येक चार से चार चार प्रश्न करने हैं। पैटर्न में कोई चेंजिंग नहीं है। देख लेते हैं सेक्शन ए में किस प्रकार के क्वेश्चंस पूछे गए थे इको में। शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन, लघुत्तरीय प्रश्न, वही आपको चार करने और पाँच नंबर का एक। पहला प्रश्न पूछा गया था, भारत, भारत में प्राकृतिक संसाधनों का महत्व लिखे, write the importance of natural resources in India. काफ़ी महत्व है इसके ऊपर, काफ़ी अच्छा लिखा जा सकता है, लेकिन आपको फाइव नंबर गेन करने तक ही लिखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में राष्ट्रीय आय कम होने के कारण क्या है, उसके बारे में यहाँ पर लिखना है। Discuss the factors responsible for the low nation national income of India. Next question, मौद्रिक नीति क्या है? What is the monetary policy, इसके बारे में यहाँ पर लिखना है। भारत में दूसरी पीढ़ी के आर्थिक सुधार बताइए। State of economic reforms of second generation of India. प्रकार से चार क्वेश्चन आपके हो चुके हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। भारत में कृषि क्षेत्र में यंत्रीकरण की सफलता हेतु सुझाव दीजिए। गिव सजेशंस फॉर आपको एग्रीकल्चर सेक्टर से जो हमारा भारत का एग्रीकल्चर सेक्टर है वहाँ पर क्या आप सुझाव दे सकते हैं। और इस तरह के क्वेश्चन जो बनते हैं वो रैंडमली होते हैं और इस तरह की नॉलेज अब आप बैचलर कर चुके हैं, मास्टर में हैं, तो इस तरह की नॉलेज आपको होनी चाहिए। और अगर इस प्रकार का क्वेश्चन आता है और आपने नहीं पढ़ रखा है तो आप उसको आराम से अटेम्प्ट करें। ये नहीं कि ये हमारा पढ़ा हुआ नहीं है, क्योंकि इतनी नॉलेज सभी को होती है। चलते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। होते हैं इस तरह के क्वेश्चन हमेशा ही आते हैं रैंडमली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की आयात निर्यात नीति की मुख्य विशेषताएँ बताइए। तो एक्सपोर्ट इंपोर्ट पॉलिसी जो है भारत की, उसकी आपको क्या करेक्टरिस्टिक्स नज़र आते हैं, क्या विशेषताएँ आपको नज़र आती हैं, उसके बारे में यहाँ पर बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में ग्रामीण शहरी प्रवासन की प्रवृत्ति लिखिए। बाल श्रमिकों की स्थिति में सुधार के लिए आप क्या सुझाव दे सकते हैं। अब इस तरह का क्वेश्चन भी देखिए, आप जो है जो चाइल्ड लेबर है, कंडीशन जो है उनकी, उनके बारे में आप आराम से लिख सकते हैं। मुझे लगता है इस तरह का टॉपिक भी आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ पर लिखना है write the trend of rural urban migration of India, किस तरह की प्रवासन प्रवृत्ति हो रही है, क्यों हो रही है भारत में ग्रामीण शहरी प्रवृत्ति। चलिए आगे चलते हैं सेक्शन बी में लॉन्ग क्वेश्चन में वही फिफ्टीन नंबर का एक और चार करने होते हैं। काफ़ी टिपिकली वाला टास्क होता है आप लोगों के लिए। तो यहाँ पर हमने देखना है कि किस प्रकार के क्वेश्चंस पूछे गए हैं। पहला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था, भारतीय अर्थव्यवस्था की मूल विशेषताएँ की व्याख्या कीजिए। एक क्वेश्चन ये बन गया। आर्थिक नियोजन के फलस्वरूप आर्थिक व्यवस्था में क्या मूल परिवर्तन दिखाई देते हैं। तो ये विशेषताएँ हो सकता है इस बार आपके एग्जाम में शॉर्ट क्वेश्चन में पूछ ली जाएँ। Explain the basic features of Indian economy, short question भी पूछा जा सकता है और रिपीट भी हो सकता है लॉन्ग में आपका ये। चलते हैं आगे टेन क्वेश्चन, राष्ट्रीय आय की गणना किस प्रकार की जाती है। योजना काल में भारतीय राष्ट्रीय आय की प्रवृत्तियों की विवेचना कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में सामाजिक आधारभूत ढांचे पर एक निबंध लिखिए। Write an essay on social infrastructure of India. किस तरह का है इंफ्रास्ट्रक्चर, आधारभूत ढांचा किसका, सामाजिक जो हमारे यहाँ सामाजिकता है उसका। चलते हैं आगे नेक्स्ट, राष्ट्रीय आय जो वाला टॉपिक है ये आपका इस बार भी हंड्रेड परसेंट पूछा जाएगा, लॉन्ग हो या शॉर्ट हो, लेकिन ज़रूर पूछा जाएगा। इसको आप अच्छे से तैयार करके जाइएगा।
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में निजीकरण, उदारीकरण एवं विश्वव्यापीकरण के महत्व की समीक्षा कीजिए। तो क्या है निजीकरण यहाँ पर बताना है, और उदारीकरण क्या है एवं विश्वव्यापीकरण क्या है। तीन चीज़ें एक साथ पूछी हैं, ये आप देख सकते हैं। तो तीनों को इस बार अलग अलग भी ये शॉर्ट क्वेश्चन में आपसे पूछ सकते हैं, तो इसको याद करके जाइएगा अच्छे से, और पूछा जाएगा ये भी आप मान के चलिए, यहाँ से भी हंड्रेड परसेंट आपका क्वेश्चन बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूमि सुधार से क्या अभिप्राय है, सरकार द्वारा इस दिशा में किए गए प्रयत्नों की विवेचना कीजिए। तो क्या प्रयत्न किए जा रहे हैं इसके बारे में बताना है, और यहाँ से भी क्वेश्चन इस बार हंड्रेड परसेंट बनेगा, इसको देख लीजिएगा। चलते हैं आगे। भारत में बहुराष्ट्रीय कंपनियों की भूमिका का आलोचनात्मक मूल्यांकन कीजिए। इसके बाद आपका भारत में गरीबी के कारणों की व्याख्या कीजिए। सरकार ने गरीबी कम करने के लिए क्या उपाय किए हैं। लास्ट क्वेश्चन, भारत में आय एवं संपत्ति की विषमताओं के कारणों एवं परिणामों की भारतीय संदर्भ में चर्चा कीजिए। तो जो आय एवं संपत्ति की विषमता है और उसके क्या कारण है और क्या परिणाम उसके सामने आते हैं, तो ये भारत भारतीय संदर्भ में आपको चर्चा करनी है, ना कि किसी विदेश के बारे में। तो इस प्रकार से ये आपके क्वेश्चंस थे और आज कल आप परसों आपका लास्ट पेपर है, तो फटाफट लाइक और शेयर करना ना भूलें, क्योंकि आपका लाइक और शेयर ही हमें बताता है कि हम कहाँ तक सही जा रहे हैं और जो वीडियो हम अपलोड करते हैं आपकी क्वेरीज से तो खैर हमें पता चल ही जाता है, लेकिन अगर आप अच्छे से बताएंगे हर चीज़ को तो शायद हमें अच्छे से और चीज़ों का पता चलेगा।